नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और आज मैं एक बिल्कुल डिफरेंट टाइप का टॉपिक आपको बताऊंगा जो कि बहुत ही आवश्यक है, खास तौर से स्त्रियों के लिए। क्या टॉपिक है? टॉपिक ये है कि हर महीने का एक अधिपति होता है, जिसको उस महीने का अधिपति बोलते हैं, उस मास का अधिपति बोलते हैं, मासाधिपति बोलते हैं। वो क्या मतलब है उस चीज का? उसका चीज का मतलब ये है कि कुछ महिलाओं में, कुछ महिलाओं में क्या आजकल काफी महिलाओं में ये चीज देखी गई है कि मिसकैरिएज हो जाता है या कोई प्रॉब्लम हो जाती है, संतान नहीं ठहर पाती, तो वो चीज बहुत होती है। तो जिसको हालांकि मेडिसिन उपलब्ध हैं, दवाइयां उपलब्ध हैं, हर तरह की चीजें अवेलेबल हैं आज की डेट में, ऐसा कुछ नहीं है, बट फिर भी कुछ चीजें ज्योतिष में भी इसके बारे में दी गई हैं कि अगर उनका पालन किया जाए तो शायद ऐसी चीजें ना हो। तो क्या क्या चीजें हैं वो वो मैं आपको बताता हूं एक मिनट प्रेजेंटेशन शेयर करके मासाधिपति के बारे में, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ये टॉपिक क्या कहता है? ये कहता है कि जब स्त्री कंसीव करे और पहला महीना हो, जब स्त्री कंसीव करे और पहला महीना हो तो उस महीने का मालिक होता है शुक्र। दूसरा महीना चल रहा हो किसी स्त्री के तो उसका मालिक होता है मंगल। तीसरा महीना चल रहा हो तो उसका मालिक होता है गुरु। चौथा महीना चल रहा हो तो उसका मालिक होता है सूर्य, क्योंकि बच्चे में धड़कन आ जाता है। पांचवें महीने का मालिक होता है चंद्रमा, क्योंकि ब्लड का फ्लो होना शुरू हो जाता है बच्चे के। छठे महीने का स्वामी होता है शनि, क्योंकि बच्चे का नर्वस सिस्टम डेवलप होता है। सातवें महीने का स्वामी होता है बुध, क्योंकि बच्चे की स्किन आती है। आठवें महीने का स्वामी होता है माँ की पत्रिका का पंचमेश, यानी जो माँ की पत्रिका है उसका पंचम भाव का स्वामी जो है वो आठवें महीने का मासाधिपति होता है। और नवे महीने का मासाधिपति होता है चंद्र, और दसवें महीने का मासाधिपति होता है सूर्य। तो ये डिफरेंट मासाधिपति दिए गए हर महीने। तो कभी कोई भी स्त्री अपना मासाधिपति देख सकती है, जब से वो कंसीव हुई है तब से वो क्लियर कर सकती है कि कौन सा महीना चल रहा है। अगर चौथा महीना चल रहा है तो जो मा, मासाधिपति है वो सूर्य है, पांचवा चल रहा है तो वो चंद्र है। तो उसका अगर मंत्र कर लें तो बढ़िया रहेगा। और इस तरह की जो मिसकैरेज की संभावना होती है, शास्त्रों में तो कहा गया है कि वो निश्चित रूप से खत्म, तो बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं आपको बताऊंगा। अब यही कहा गया है कि यही मासाधिपति अगर गोचर में पीड़ित हो जाए, जैसे दूसरा महीना चल रहा है किसी स्त्री को और मंगल मासाधिपति है और गोचर में वो पीड़ित हो गया, शनि राहु से ग्रस्त हो गया या शनि राहु के साथ बैठ गया, आठवें भाव में बैठ गया, तो उस महा प्रॉब्लम हो सकती है। उस चीज को बचाना है तो ध्यान देना है कि आपका जो मासाधिपति है कौन सा महीना आपके चल रहा है, नंबर वन। नंबर टू, आपका मासाधिपति कौन हुआ वो आपने याद कर लिया। और नंबर तीन, के गोचर में वो पीड़ित तो नहीं है, पीड़ित है तो इसीलिए पहले ही बोला है कि उसके मंत्रों का उच्चारण करना चालू कर दिया जाए तो वो पीड़ित भी होगा तो उससे निकल जाएगा, प्रॉब्लम नहीं। मिलन का समय जो होता है वही कंसीव का समय कहलाता है। पहले मास का मासाधिपति देखते हैं मेल के चार्ट से, बाकी महीनों का मासाधिपति स्त्री के चार्ट से देखते हैं। ये आप समझ गए। अब इसके अंदर मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूं कि पहले मास का मासाधिपति हो गया शुक्र, क्योंकि वो वीर्य का कारक है। उसका जो मंत्र है, अगर पहले मास में आप देखते हैं कि शुक्र आपका मासाधिपति है और वो शुक्र गोचर में पीड़ित है, तो स्टार्ट कर दीजिए ओम द्राम द्रीम द्रौम सम शुक्राय नमः। और जिन लोगों को या जिन स्त्रियों को मिसकैरेज की संभावना रहती है उनको तो हर महीने कर दे, करते रहना चाहिए। 108 बार सुबह करिए, बहुत छोटा सा मंत्र है, पांच मिनट मुश्किल से लगे। तो पहले मास का मासाधिपति शुक्र है जिसका मंत्र है ओम द्राम द्रीम दो से शुक्राय नमः। दूसरा मास, क्योंकि वो शुक्राणु से अंडाणु बनता है, पिंड बनता है, तो उसका कारक, उसका जो अधिपति है मंगल, उसका मंत्र है ओम अंग अंगारकाय नमः। तीसरा मास, उसका मासाधिपति गुरु है, क्योंकि बच्चे का विकास शुरू हो जाता है, गुरु को जीव भी बोल, उसका मंत्र है ओम ब्रह्म बृहस्पति नमः। चौथे मास का मासाधिपति सूर्य होता है, बच्चे की दिल की धड़कन स्टार्ट होती है और उसका मंत्र है ओम घृणी सूर्याय नमः। पांचवें मास का मासाधिपति चंद्र होता है, कि बच्चे के शरीर को पोषण मिलता है। ऐसे में माता पिता, माता को अपने खान पान पर ध्यान देना चाहिए। उसका मंत्र है ओम सोम सोमाय नमः। 108 बार डेली इस मंत्र का जाप करें उस महीने तक। छठे मास का मासाधिपति शनि होता है, जो नर्वस सिस्टम को नियंत्रित करता है, सभी जगह नसों का जाल बिछाना चालू कर देता है। उसका मंत्र होता है ओम शम शनिश्चराय नमः। सातवें महीने का मासाधिपति बुध होता है, उसका मंत्र है ओम बुम बुधाय नमः। इस मास में बच्चे के शरीर में स्किन बननी शुरू हो जाती है, त्वचा बननी शुरू हो जाती है। आठवें महीने का मासाधिपति माँ की पत्रिका का पंचमेश होता है या गर्भाधान लगन का स्वामी, तो उसको आप छोड़ दीजिए कि गर्भाधान लगन एकदम एग्जैक्ट निकालना आपके लिए मुश्किल पड़ेगा। तो माँ की पत्रिका देखिए, उसमें देखिए पंचम भाव का स्वामी। और आठवें महीने में कहा जाता है कि इस महीने पैदा हुए बच्चों के बचने का चांसेस बहुत कम है, लेकिन फिर भी अगर ऐसी स्थिति है तो माँ की पत्रिका का जो पंचमेश है, अगर शुक्र बनता है तो शुक्र का मंत्र, शनि बनता है तो शनि का मंत्र, सूर्य बनता है तो सूर्य का मंत्र 108 बार डेली करना है पूरे महीने। नवे मास का अधिपति चंद्र होता है, क्योंकि चंद्र माँ के पेट में लिक्विड बन, बनाता है। और दसवें मास का अधिपति सूर्य होता है। ये दसवां मास केवल मेल चाइल्ड की ही प्रोबेबिलिटी ज्यादा होती है। तो चंद्र का जो मंत्र है वो ओम सोम सोमाय नमः है और सूर्य का जो मंत्र है ओम धरणी सूर्याय। तो ये हमारे मंत्र थे जो मैंने आपको बताए कि मासाधिपति आपको जरूर ध्यान देना है कि आपका कौन सा महीना चल रहा है और उस महीने का स्वामी कौन है जो उसके अंदर बताया गया है, तो उसका मंत्र 108 बार जरूर करें। तो इस तरह की संभावना जो नॉर्मली होती है मिसकैरेज की संभावना, वो खत्म होने के चांसेस। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो काइंडली लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। इसके अलावा हम लोग एडवांस astrology क्लास स्टार्ट करने जा रहे हैं, जो लोग भी इंटरेस्टेड हों वो दिए गए नंबर पर जल्द ही संपर्क करें। धन्यवाद। जय श्री।